कल मंजर जो है काफ़ी खतरनाक था और आप देख सकते हैं कि किस तरह से पूरी फैक्ट्री जलकर खाक हो चुकी है, सिर्फ लोहे के पार्ट बचे हुए हैं। और ये वो ट्रक है जिसमें पूरे लोड हो रही थी, ये रायगढ़ के लिए रवाना होने वाली थी। यहाँ के स्टाफ की एक्टिवा थी, वो एक्टिवा भी पूरी तरह से जल कर जो है आप देख सकते हैं किस तरह से पूरी वायरिंग जल गई है। अभी भी एक्टिवा जो है गर्म है। सर, कितना मुश्किल था रात का ऑपरेशन और कितने टैंकर पानी लगे, कितना टफ था ये?
देखिए, काफ़ी मुश्किल जॉब था ये और ये हमारे लिए नया था कि इस टाइप से अपने थिनर वगैरह से हमको आग आग पे काबू पाना, क्योंकि होगी।
एक बड़ा सवाल सर, आग लगने की वजह क्या रही होगी कि प्रारंभिक रिपोर्ट आप लोगों के पास आई है?
प्रारंभिक अभी प्रथम दृष्टया देखने में लग रहा है कि जिस।
ये बर्बादी का मंजर है जेएमडी केमिकल फैक्ट्री का, छावनी में स्थित है, छावनी राजीव नगर में। और कल रात में यहाँ पे भीषण आग लगी थी, जिसकी रिपोर्टिंग हमने आपको ग्राउंड रिपोर्टिंग के माध्यम से दिखाने की पूरी कोशिश की थी कि आखिर क्या कुछ यहाँ पे हुआ था, कितना भयानक मंजर था। और उस घटना को बीते कई घंटे हो चुके हैं और अब जिस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूँ ये दोपहर का बारह बज के पंद्रह मिनट का वीडियो है। और अभी देख सकते हैं कि हालात काबू रात में ही हो चुके थे। लगभग सत्तर से ज़्यादा टैंकर पानी यूज़ किए गए थे। फायर ब्रिगेड की पूरी टीम थी, फायर ब्रिगेड के लगभग छत्तीस से सड़तीस कर्मचारी यहाँ पे मौजूद थे जो लगातार काम कर रहे थे। अग्निशमन विभाग ने उन कर्मियों को भी बुला रखा था जिनकी छुट्टी थी, क्योंकि आग इससे पहले कभी इतनी भीषण इस इलाके में नहीं लगी थी। इसके अलावा एसडीआरएफ की टीम मौजूद थी, पुलिस प्रशासन मौजूद था, जिला प्रशासन मौजूद था। सभी ने अपनी अपनी जिम्मेदारी निभाने की पूरी कोशिश की। आग पर जल्दी से जल्दी काबू कैसे पाया जा सके इसके लिए पूरी तैयारी करके ग्राउंड पर आए हुए थे। चूँकि अभी मामले की जांच जारी है कि आखिर आग लगी तो लगी कैसे रात में, वो चिंगारी कौन सी थी जिसकी वजह से इतनी भीषण आग जो है भड़की हुई थी। ये आप देख सकते हैं पूरा थिनर का काम करते हैं, यहाँ पे थिनर बनाने का काम करते हैं। थिनर की पैकिंग करके जो है यहाँ से लोडिंग करके दूसरे जगह पे भेजा जाता है। तो ये डब्बे आप देख पा रहे हैं, इन डब्बों में जो है, इन डिब्बों में जो है थिनर पैकिंग थे, जो ऑयल का काम करता है, जो काफ़ी भयानक जो माना जाता है, केमिकल माना जाता है और पेट्रोल से भी ज़्यादा भयानक खतरनाक होता है। और ये थिनर थे इसमें, और थिनर के जो ट्रक लोड हो रहा था, सामने आप तस्वीर में देख पा रहे होंगे, वो ट्रक आपको नज़र आ रहा होगा जिसमें थिनर लोड हो रहे थे। और बताया जा रहा है कि उसी ट्रक में एक चिंगारी की वजह से आग लगी, उसके बाद आग जो है बढ़ते बढ़ते जो है ये पूरी फैक्ट्री को, पूरी केमिकल फैक्ट्री को ले डूबी। अभी भी देखिए आग अभी भी वहाँ पे जली रही है, आप देख सकते हैं वहाँ पे दोपहर के बारह बज रहे हैं और आग अभी भी उसमें है, सुलग रही है। आग की जो लपटें हैं अभी भी उसमें सुलग रही है हल्की हल्की, हालांकि उसे बुझाने का प्रयास जारी है। और इससे पहले जो रात में लगभग सत्तर से ज़्यादा टैंकर पानी यूज़ किया गया। एसडीआरएफ के कमांडेंट ने हमें जानकारी दी है कि इससे पहले इतनी भीषण आग पर काबू पहले नहीं पाया गया था, क्योंकि इससे पहले कभी भीषण आग लगी ही नहीं थी, उतनी भीषण नहीं थी जितनी इस फैक्ट्री में लगी थी।
अब तीन से चार महीने पहले ये फैक्ट्री की शुरुआत की गई थी। जो ये नागदेवे फैमिली है उन्होंने इसकी शुरुआत की थी और अभी वो मौके पर मौजूद है। अब उन्होंने ये शायद ये भी जानकारी सामने आ रही है कि कई सारी गलतियां हैं, कई सारी लापरवाही है जिसकी वजह से ये आग इतनी भीषण हुई है। जब इस तरह के थिनर जो काफ़ी ख़तरनाक माना जाता है, इसकी लोडिंग अनलोडिंग उसमें भी बहुत सारे नियमों का पालन किया जाता है, लेकिन कई सारी जो थी लापरवाहियाँ की गई ऐसी जानकारी सामने आई है। इन्हीं लापरवाही के कारण जो है इतनी भीषण आग लगी है। कल मंजर जो है काफ़ी ख़तरनाक था और आप देख सकते हैं कि किस तरह से पूरी फैक्ट्री जलकर खाक हो चुकी है, सिर्फ लोहे के पार्ट बचे हुए हैं। और ये वो ट्रक है जिसमें पूरे लोड हो रही थी, ये रायगढ़ के लिए रवाना होने वाली थी और रायगढ़ जाने से पहले ये ट्रक जो है पूरी तरह से खाक हो चुकी है। ये जो रात में जो ब्लास्ट हो रहे थे वो इन्हीं के डब्बे में जो थिनर थे वो थिनर जो है ब्लास्टिंग का काम कर रहा था। पूरा एक के बाद एक डिब्बे उड़ते गए यहाँ पे और पूरा ट्रक जो है खाक हो चुका है। और थिनर जो काफ़ी खतरनाक केमिकल माना जाता है, पेट्रोल से भी भयानक केमिकल, जैसे कि जानकारी यहाँ पे एक्सपर्ट्स ने दी है। उन्होंने बताया कि काफ़ी खतरनाक होता है। सवाल तो ये भी उठ रहे उठ रहे हैं कि यहाँ पे इस थिनर कंपनी की जो है अनुमति कैसे दी गई होगी, ये भी एक बड़ा सवाल है। तो ये देख सकते हैं कि ट्रक जो है पूरी तरह से खाक हो चुका है। कल रात में हमने इनके ड्राइवर से बातचीत करने की कोशिश की थी, उन्होंने जानकारी दी थी कि हल्की सी चिंगारी है, चिंगारी आने के बाद आग को ट्रक को छोड़कर वो यहाँ से भाग निकला। अब ये पूरी फैक्ट्री है जिसे जो पूरा कंट्रोल कर लिया गया है। रात में फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर मौजूद है, एसडीआरएफ की टीम मौके पर मौजूद है, इसके अलावा डीआईसी के अधिकारी मौके पर मौजूद है जो कारणों का जांच करने की कोशिश कर रही है। ये देख सकते हैं ये ऑयल जो पेंट कंपनी होती है, जो पेंट बनाने काम करती है, वो यही काम यहाँ पे थिनर का काम किया जाता था। ये देख सकते हैं, हम आपको दिखाते हैं कि आखिर बनता क्या था इसमें। तो ये पूरा डिब्बे रखे हुए हैं, तो ऐसे बहुत सारे बड़े बड़े डिब्बे रखे हुए थे। इसके अलावा तारपीन के डिब्बे हैं जिससे आग और भड़की है। ये तारपीन के डिब्बे हैं, जो ये तारपीन का काम भी यहाँ पे पैकिंग का काम किया जाता था। ये ऐसे बहुत सारे पूरे तारपीन का जो है बॉटल और डिब्बे रखे हुए थे, जिसकी वजह से आग और ज़्यादा तेज़ी से भड़की, जो ख़तरनाक हो गया। इसके अलावा काफ़ी नुकसान हुए हैं। नुकसान का आकलन अभी करना संभव नहीं कि आखिर कितना नुकसान हुआ है, कितने डिब्बे थे। नुकसान का आकलन करने के बाद ही पता चल पाएगा कि आखिर नुकसान कितने का हुआ है। लेकिन पूरी फैक्ट्री ख़त्म हो चुकी है, जो आज से तीन महीने पहले शुरू की गई थी, वो फैक्ट्री यहाँ पे ख़त्म हो चुकी है। आगे आप रिपोर्ट में देखेंगे जो एसडीआरएफ के कमांडेंट है नागेंद्र, वो क्या कुछ बता रहे हैं। ये फैक्ट्री का बाहर का हिस्सा है जहाँ पे कल भीषण आग लगी थी। इसके अलावा एक गाड़ी जली है और टैंकर, जो टैंकर जलते हुए बाहर निकली थी, ये एक्टिवा भी उसकी जद में आ चुके हैं। आप देख सकते हैं कि एक्टिवा अंदर भी खड़ी हुई थी, यहाँ के स्टाफ की एक्टिवा थी, वो एक्टिवा भी पूरी तरह से जल कर जो है आप देख सकते हैं किस तरह से पूरी वायरिंग जल गई है। अभी भी एक्टिवा जो है गर्म है, आग इस पर काफ़ी था। इसके अलावा जो सामने की जो फैक्ट्री है वहाँ पे भी आग की लपटें पहुँची थी, वहाँ एसी जो है जलकर खाक हो चुकी है। इसके अलावा जब ब्लास्ट हो रहे थे, ब्लास्ट होते वक्त जो है जो खिड़कियाँ थी, खिड़कियों में जो शीशे लगे हुए थे वो शीशे भी वहाँ से टूट गए हैं। आपको खुशवंत तस्वीर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे आग की लपटों की वजह से जो ब्लास्ट हुए यहाँ पे, उसकी वजह से जो है शीशे जो है पूरी तरह से टूट गए हैं।
इसके अलावा ये वो ट्रक है, ये ट्रक जो है अंदर जिसमें काफ़ी केमिकल भरा हुआ था और अंदर से जो है बाहर निकल रहा था। उसी वक्त जो है जो ट्रक है, ये जो टैंकर है, इस टैंकर में जलते हुए आग निकली है और उसके बाद यहीं से भीषण आग और ज़्यादा ब्लास्ट होते गए। आप देख सकते हैं अभी भी इसमें धुआं मौजूद है, धुआं है क्योंकि रात में भीषण आग थी, सारे टायर जल चुके हैं, टायर के से अभी भी धुआं निकल रहा है। अब इसके अंदर केमिकल था, ये जानकारी सामने आ रही है कि ये जब ट्रक टैंकर अंदर था तो इसके सैंपल लिए जा रहे थे, 500 सौ एम एल, पाँच सौ एम एल सारे उसके खोले गए थे और सैंपल लेते वक्त ही चिंगारी भड़की है, सैंपल लेते वक्त ही कोई स्पार्क हुआ है जिसकी वजह से इतना भीषण आग हुआ है। हालांकि स्पष्ट कारण अभी बता पाना संभव नहीं है, लेकिन जो प्रारंभिक जानकारी सामने आई है, जो प्रारंभिक बातें सामने आई हैं कि इसके जब जो टैंकर में जो थीनर रखे हुए थे, थीनर के जो सामान रखे हुए थे, उसकी जांच की जा रही थी, उसके सैंपल लिए जा रहे थे, उसी वक्त हो सकता है हादसा हुआ होगा। लेकिन कारणों का भी स्पष्ट कहना संभव नहीं कि आखिर वो कौन सी वजह है थी, क्योंकि पूरे लाइनिंग का काम जो, जो आप देख सकते हैं, केबल जो तार हाई टेंशन तार गुजरे हुए हैं, उन हाई टेंशन तारों को निकालने का काम किया जा रहा है, क्योंकि रात में हाई टेंशन तार के ऊपर से काफ़ी जो है आग लपटी थी और आग की लपटे होने की वजह से पूरे तार जो है ख़राब हो चुके हैं। उन तार को जो है हटाने का काम जारी है और रात में हमारी टीम यहाँ पे पूरी मुस्तैदी से आपके लिए पल पल के अपडेट देने की पूरी कोशिश करती रही। मैं, खुशवंत, संजय, सभी लोग यहाँ पे अपडेट देने के लिए लगे रहे। रात के लगभग ग्यारह बजे तक हम यहाँ पे डिटेल स्टोरी करते रहे और अभी दोपहर का मंजर है, आप देख सकते हैं कि लगातार जो है काम कंप्लीट हो चुका है। अब कारणों की जांच की जा रही है कि आखिर वो कौन सी वजह है जिसकी वजह से आग इतना भयानक हो पाया। इससे पहले भी इस इलाके में आग लगी है, लेकिन इतनी भीषण आग पहले कभी नहीं लगी थी। और जो एसडीआरएफ की टीम है और जिला प्रशासन है, उन्होंने इस इलाके के जितने भी फैक्ट्री है, लगभग हैवी एंड लाइट इंडस्ट्री मिला के देखा जाए तो 400 से 500 के आसपास इंडस्ट्री है, जहां पर इस तरह के आग ना लगे दोबारा, इस घटना से सबक लेते हुए उन्हें नोटिस जारी किया गया, उन्हें सूचना, उन्हें कहा गया है कि जो सेफ्टी नॉर्म्स होते हैं उनका पालन किया जाए। इसके अलावा यहाँ पिछले चार से पाँच सालों से जो है एक फायर स्टेशन की डिमांड की जा रही है ताकि इस तरह के आग वाग लगे तो तत्काल उस पर काबू पाया जा सके, लेकिन प्रशासन ने, शासन ने कभी उस पर गंभीरता से ध्यान नहीं दिया। एमएसएमई के जो वाइस प्रेसिडेंट है अरविंदर खुराना, उन्होंने कहा कि हम लगातार मांग करते आ रहे हैं कि फायर स्टेशन खोला जाए। अब देखने वाली बात यह है कि उस पर कब काम होता है और आगे जो भी अपडेट होगा इससे रिलेटेड हम आपको पूरी कोशिश करेंगे अच्छे से अपडेट देने की, सटीक जानकारी देने की। आगे जो भी अपडेट होगा हम आपको बताएंगे। चैनल के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। जय हिंद, जय जोहार, जय chhattisgarh. तस्वीर में वो मंजर देखिए, रात का कितना भयानक मंजर था और अभी हालात देख सकते हैं। जेएमडी केमिकल फैक्ट्री है जहां पे कल रात में भीषण आग लगी थी। छावनी में इससे पहले इतनी भीषण और भयानक आग नहीं लगी थी। आप देख सकते हैं कि वो जगह जहां पे कल रात में यहाँ खड़े होना तो दूर, इसके एक किलोमीटर तक जो है देखना मुश्किल था, लेकिन जो फायर ब्रिगेड की टीम थी, यहाँ पे एसडीआरएफ की टीम थी, उन्होंने आग पर काबू पाने में पूरी कोशिश की और रहते रहते चार पाँच, चार से पाँच घंटे में काबू पा लिया गया। हमारे साथ एसडीआरएफ के कमांडेंट नागेंद्र सर है। सर, कितना मुश्किल था रात का ऑपरेशन और कितने टैंकर पानी लगे, कितना टफ था ये?
देखिए, काफ़ी मुश्किल जॉब था ये और ये हमारे लिए नया था कि इस टाइप से अपने थिनर वगैरह से हमको आग आग पे काबू पाना, क्योंकि इसके बारे में बहुत ज़्यादा जो है जानकारी इन्होंने भी हमें नहीं दी थी और हमको भी नहीं था। और लगातार ब्लास्ट हो रहे थे, जो इनके अपने डिब्बे में इन्होंने जो है अनलोडिंग किया हुआ था, लोडिंग किया हुआ था, ट्रांसपोर्ट कर रहे थे। और करीब पाँच छः घंटे लगातार हम लोग उस पर प्रयास किए काबू पाने का। उसके बाद जो लास्ट में इनका जो स्ट्रक्चर गिरा हुआ है, पचास पचास लीटर के ड्रम में इन्होंने अनलोडिंग किया हुआ था, वो थोड़ा सा ज़्यादा हम लोग को तकलीफ़ दिया। और अंत में जेसीबी से फिर उसको खींच के फाइनली जो हम लोग ढाई बजे के आसपास हम लोग एक्सटिंग्विश कर पाए।
जी सर, टोटल कितने टैंकर पानी लगे होंगे?
आ, कुल पंद्रह फायर टैंकर लगे हुए थे और लगभग सत्तर से पचहत्तर ट्रिप पानी और फोम का हमने उपयोग किया है।
जी, इससे पहले सर, इससे और कभी भीषण आग को आप लोगों ने कंट्रोल किया था?
नहीं, इतनी बड़ी आग यहाँ पे अभी तक तो मेरे रहते नहीं लगी है।
जी।
बड़ी आग थी लेकिन इतना बड़ा आग नहीं था कि पंद्रह फायर टैंकर हमारे लगे हों, तकरीबन पाँच हज़ार लीटर फोम लगा हो और सत्तर से पचहत्तर हज़ार लीटर ट्रिप पानी लगा हो।
जी और सर, बाकी और प्रिकॉशन के तौर पे बाकी जो फैक्ट्री है उनके लिए क्या निर्देश दिए रहे हैं?
प्रिकॉशन के तौर पे अभी सभी से एक नोटिस अभी धारा तैंतीस हमारे फायर एक्ट में उनको आज से हम सर्व करना शुरू कर देंगे। आज पंद्रह बीस फैक्ट्रियों को कवर करेंगे, जिसमें उनको जो भी नियमानुसार नेशनल बिल्डिंग कोड के अनुसार उनको फायर सिस्टम लगाने के लिए और जो अपने इनके कर्मचारी हैं उनको ट्रेन करने के लिए, अन्यथा उनके खिलाफ जब्ती की कार्रवाई होगी, या तो अगर उसका भी पालन अगर नहीं होगा तो इनके जेल भेजने की कार्रवाई होगी।
एक बड़ा सवाल सर, आग लगने की वजह क्या रही होगी कि प्रारंभिक रिपोर्ट आप लोग के पास आई है?
प्रारंभिक अभी प्रथम दृष्टया देखने में लग रहा है कि जिस टैंकर से अनलोडिंग हो रहा था, इनका चालीस हज़ार लीटर टैंकर में इनका थिनर आया हुआ था, आ, उसमें स्टैटिक जो चार्ज हुआ होगा और वेपर्स जो इनके बने थे अनलोडिंग के समय में, स्टैटिक चार्ज से इग्निशन मिला होगा और उससे आग लगी होगी।
शुक्रिया सर। ये थे कमांडेंट एसडीआरएफ के, जिन्होंने पूरी जानकारी दी है कि रात का ऑपरेशन कितना भयानक था, रात का ऑपरेशन कितना टफ था, लेकिन एसडीआरएफ की टीम ने बखूबी से उस काम को पूरा किया है। और आप देख सकते हैं कि अभी का मंजर जो है, हालात देख सकते हैं, डीआईसी की टीम आई हुई है, यहाँ पे एसडीआरएफ की टीम भी आई है। कारणों का जान जाँच करने की कोशिश की जा रही है कि आखिर वो कौन से रीज़न थे जिसकी वजह से आग इतनी भयानक लगी है, आग की चिंगारी निकली है जो भीषण आग का कारण बनी है। डिटेल स्टोरी अभी बनी रही, आगे वीडियो में आपको और भी अपडेट मिलेंगे।